हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, कुछ बच्चों का मुझे लगातार मैसेज आ रहा था कि उन्हें ये जो टॉपिक आपके syllabus में गिवन है, देखिए आपका syllabus दिखाते हैं, क्योंकि हम जो आपकी तैयारी करा रहे हैं वो बिल्कुल to the point and to the syllabus है। Concept of syllabus and curriculum ये बता दीजिए, and overt and hidden curriculum क्या होता है ये बच्चों को नहीं समझ में आ रहा था। तो आज की क्लास में हम ये सारी चीज सीखने वाले हैं। इसके अलावा एक थर्ड टाइप भी होता है curriculum का, जिसे हम कहते हैं नल curriculum, ठीक है। हालांकि ये बहुत ज़रूरी नहीं है, इसको भी आपको बता देंगे, ठीक है जी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और सबसे पहले हम जानेंगे syllabus एंड curriculum. पहले दोनों को अलग-अलग पढ़ेंगे, फिर दोनों के बीच में डिफरेंस को जानेंगे। देखिए, अगर हम आम तौर पर देखें तो syllabus एंड curriculum को हम इंटरचेंजेबली यूज करते हैं अपने आम तौर पर सामान्य भाषा में। कई बार हम syllabus कह देते हैं, कई बार हम curriculum कह देते हैं, लेकिन इनके बीच में डिफरेंस है। तो सबसे पहले हम curriculum को जानते हैं कि ये होता क्या है। देखिए, अगर हम बात करें curriculum वर्ड की जो उत्पत्ति हुई है, जो उसका ओरिजिन है, वो कहां से है? वो लैटिन वर्ड से है, जिसे हम कहते हैं क्यूरेयर, जिसका मतलब क्या होता है? रनवे या फिर रेस कोर्स, अर्थात दौड़ का मैदान। देखिए, आपको हिंदी वालों के लिए पढ़ देता हूं। पाठ्यचर्या शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द क्यूरेर से हुई है, जिसका अर्थ है रनवे अर्थात दौड़ का मैदान। देखिए, इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप सभी ने मान लीजिए डाइट किया है, जिसे आप डीएड भी कह देते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होंगे जिन्होंने बीएड किया होगा। तो इसकी जो ड्यूरेशन रहती है बच्चों, ऑलमोस्ट वो टू इयर्स की रहती है। तो दो साल में आपके कुछ ना कुछ गोल्स होते हैं, ठीक है, यानी कि आपको ये सारे अचीव करने हैं। दो साल के लास्ट में आपको ये सारी चीजें आ जानी चाहिए। यानी कि आप इन दो सालों में क्या करते हैं, जो भी आपके लक्ष्य हैं उनको अचीव करने के लिए, मान लीजिए रनवे है, ये दो साल में जितने भी आपको गोल्स अचीव करने हैं, तो आप इस रनवे पे दौड़ते हैं ना। रनवे हम यहां पर कह सकते हैं थ्रू फॉर्मल, इनफॉर्मल, जो भी आपकी एक्टिविटीज हुई होंगी दो साल में, आपको स्कूल्स में भेजा गया होगा प्रैक्टिस के लिए, तो उसको हम कह रहे हैं curriculum, पूरे दो साल का, ठीक है। अब देखिए जल्दी से आगे समझते हैं। Curriculum can be defined as a runway और course to be run for reaching a certain goal, यानी कि अपने गोल्स को अचीव करने के लिए जो भी आप कोर्स को फॉलो करते हैं that is called the curriculum. और हिंदी में हम इसे क्या कहेंगे? पाठ्यचर्या। syllabus को हम क्या कहते हैं? पाठ्यक्रम। इसको भी आगे जानेंगे कि syllabus शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, ये सारी चीजें हम आगे जानने वाले हैं, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। The curriculum is the sum total of all the activities that go on in the school environment.
यानी कि जितनी भी सारी एक्टिविटीज आपके स्कूल एनवायरनमेंट या ऑफ द स्कूल एनवायरनमेंट में चलती हैं, that is the part of curriculum. यानी कि एक स्कूल में जितनी भी एक्टिविटीज कराई जा रही हैं वो सारी curriculum का पार्ट होती हैं। वहीं अगर हम बात करें syllabus की, तो syllabus में हम मेनली जो क्लासरूम टीचिंग है उसमें जितना भी पोर्शन गिवन है उसकी बात करते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको डिफरेंस में क्लियर करूंगा, ठीक है। मैं आपको पहले बता देता हूं, जब हम डिफरेंस सीखेंगे ना इनके बीच में तो पॉइंट बाय पॉइंट हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा पूछी जाती है ये कनिंघम की। कनिंघम की डेफिनेशन क्या है? Curriculum is a tool in the hands of the artist. Artist कौन है? Artist is the teacher to mould his material. अब मटेरियल कौन है? वो है प्यूपिल यानी कि बच्चा, according to his ideal objectives in the studio. अब स्टूडियो क्या है? वो है आपका स्कूल। अब आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो किस तरह से पूछा जाएगा? आपसे पूछा जाएगा according to Cunningham who is the artist in the school. Artist कौन है? तो आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो अब देख लीजिए यहां पे आर्टिस्ट कौन है। Artist is the teacher. Teacher जो है वही आर्टिस्ट है। और मटेरियल क्या है? मटेरियल है यहाँ पे बच्चा। अब बच्चे यहाँ पे हो सकता है टीएलएम लगा दें, टीचिंग लर्निंग मटेरियल। मटेरियल जो है कनिंघम के अनुसार उसने बच्चे को माना है, जिसको teacher मोल्ड करता है, अपने अनुसार परिवर्तित करता है ऑब्जेक्टिव्स के अनुसार, ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। कहां पर? स्कूल में। किसकी मदद से? Curriculum की हेल्प से। ठीक है जी, ये जल्दी से हम ये ज्यादा इसमें समझाने वाली चीज नहीं है। आप ये दो डेफिनेशन या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या लिख लीजिए। मुनरो की एक डेफिनेशन है और आपकी क्रो एंड क्रो की डेफिनेशन है। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में गिवन है, इसीलिए पढ़ देता हूं जल्दी से आपके लिए एक मिनट में, उसके बाद हम डिफरेंस सीखेंगे। Curriculum includes all those activities which are utilised by the school to attain the aims of education. Curriculum में सारी एक्टिविटीज आ जाती हैं, जबकि syllabus की अगर हम बात करें उसमें मेनली हम क्लासरूम टीचिंग की और बच्चों के सिर्फ और सिर्फ कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात करते हैं, जबकि curriculum में हम बच्चों के कॉग्निटिव, अफेक्टिव, साइकोमोटर सारे डेवलपमेंट्स की बात करते हैं, बच्चों के स्पिरिचुअल डेवलपमेंट की बात करते हैं। तो curriculum is the sum of all the activities. अब क्रो एंड क्रो की डेफिनेशन क्या है? The term curriculum includes all the learners experiences in और आउटसाइड द स्कूल. अंदर जो भी स्कूल के अंदर एक्सपीरियंस है और outside the school that are included in a programme which has been devised to help him developmentally, emotionally, socially, spiritually and morally. Crow and Crow ने उन सारे अनुभवों को शामिल किया है जो अध्ययन कार्यक्रम में रखे गए हैं और जो बच्चे का क्या करते हैं, मानसिक, शारीरिक, संवेगात्मक, सामाजिक, आध्यात्मिक और नैतिक स्तर पर विकास में सहायता करते हैं। ठीक है जी, चलिए अब हम जल्दी से आगे चलते हैं और एक syllabus को जल्दी से इस पेज पर एक्सप्लेन करेंगे, फिर डिफरेंस इसका सीखेंगे अच्छे से। ठीक है जी, चलिए पाठ्यक्रम जानते हैं कि पाठ्यक्रम होता क्या है। पाठ्यक्रम क्या है? अगर हम बात करें, एक ऐसा दस्तावेज है जिसमें विभिन्न विषयों या अवधारणाओं के बारे में सारी जानकारी होती है, जिन्हें किसी विशेष विषय के लिए कवर करने की आवश्यकता होती है। यानी कि मान लीजिए आपको मैथ्स सब्जेक्ट में क्या-क्या पढ़ना है, ये किस में गिवन होगा? आपके syllabus, पाठ्यक्रम में गिवन होगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपको मैथ्स में क्या-क्या पढ़ना है, क्लास सेवंथ के मैथ्स में आपको क्या-क्या पढ़ना है, ये किस में आएगा आपका? ये हो गया आपका पाठ्यक्रम। मैथ्स में आपको कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, कौन-कौन सी अवधारणाएं पढ़नी है, कौन-कौन से कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं, ये होता है आपका पाठ्यक्रम यानी कि syllabus. अच्छा, आप मुझे यहां पर एक चीज बताइए, अभी KVS ने आपका syllabus चेंज किया है या फिर curriculum चेंज किया है? आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर लास्ट में बताना, ठीक है। तो syllabus जो होता है ना, मेनली आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड होता है। और अगर हम curriculum की बात करें तो curriculum is overall, उसमें सारी चीजें आ जाती हैं, सारे एक्टिविटीज आ जाती हैं, पूरे दो साल में बच्चा या एक साल में बच्चा क्या-क्या करने वाला है, सारी चीज आ जाती है, उसे हम कहते हैं curriculum. Syllabus में वो मेनली आपका एक सब्जेक्ट का रहेगा, हर सब्जेक्ट का अलग-अलग syllabus रहेगा, तो वो आपका syllabus में आ जाता है, ठीक है जी। अब अगर हम आगे बात करें, syllabus word is originated from the Greek word stupa. Meaning क्या है इसका? टाइटल, स्लिप और लेबल। Syllabus शब्द की जो उत्पत्ति हुई है बच्चों, वो किससे हुई है? ग्रीक शब्द से हुई है। अच्छा, आपको याद होगा curriculum शब्द की उत्पत्ति कौन से वर्ड से हुई है? क्यूरेयर से हुई है। और वो कैसा शब्द है? वो एक लैटिन शब्द है। Curriculum की बात करें और syllabus की बात करें तो वो ग्रीक शब्द से उसकी उत्पत्ति हुई है और वो वर्ड क्या है? स्टूबा, और जिसका अर्थ क्या है? शीर्षक, पर्ची या फिर लेबल, ठीक है। तो ये छोटा सा मैंने बच्चों आपको ओवरव्यू दिया है कि syllabus क्या है, curriculum क्या है। अब जानिए इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है। डिफरेंस से आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, curriculum क्या है, syllabus क्या है, इनके बीच में एक एक चीज क्लियर हो जाएगी। तो पहला पॉइंट देखिए, curriculum is a wider concept. Curriculum एक वाइडर कॉन्सेप्ट है, एक व्यापक अवधारणा है। जबकि अगर हम syllabus की बात करें, syllabus is a narrower concept. पाठ्यक्रम एक संकुचित अवधारणा है। यानी कि अगर हम इसे एक मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करें तो ये मान लीजिए आपका curriculum है, ठीक है, ये आपका curriculum है, तो syllabus इसके अंदर आता है। मैथ्स का syllabus हो गया आपका, आपका evs का syllabus हो गया, ठीक है, आपका साइंस का syllabus हो गया। तो ये सारे syllabus जो है इसके अंदर आते हैं। Curriculum में ये सारी चीजें आ जाती हैं, इसमें आपकी को करिकुलर एक्टिविटीज भी आ गई curriculum में, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। It is the totality of all the activities, experiences gained within the school. यह विद्यालय के भीतर प्राप्त सभी गतिविधियों के अनुभवों की समग्रता है। यानी कि बच्चा स्कूल के अंदर या स्कूल के बाहर भी कह लीजिए, लेकिन वो बिल्कुल प्लान्ड वे में होना चाहिए। बच्चे को मान लीजिए हम फील्ड ट्रिप पे ले जा रहे हैं स्कूल के बाहर, तो जितने भी उसके एक्सपीरियंसेस आते हैं, जितने भी वो सारे अनुभव प्राप्त करेगा, उनकी एक समग्रता को ही हम कहते हैं curriculum. जबकि अगर हम बात करें syllabus की, तो सेकंड पॉइंट है आपका it is related with the study material taught in the classroom, यानी कि यह कक्षा में पढ़ाई जाने वाली अध्ययन सामग्री से संबंधित है। तो syllabus को अगर हम स्टिक करके देखें तो ये सारा आपके कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है। ठीक है जी, बिल्कुल साधारण भाषा में बात बिल्कुल समझ में आपके आ गई होगी। चलते हैं अब अपने नेक्स्ट पॉइंट थर्ड पॉइंट पे। थर्ड पॉइंट है बच्चों आपका प्रेस्क्रिप्टिव इन नेचर। जो आपका curriculum है उसका नेचर कैसा है, वो प्रेस्क्रिप्टिव है, यानी, यानी कि यह आदेशात्मक है। देखिए इसको एक एग्जाम्पल से समझिए। आपने जब भी डाइट किया होगा तो डाइट में बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, psychology होती है, चाइल्ड डेवलपमेंट है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं। अब ये सारे सब्जेक्ट्स को आपको पढ़ना ही है। क्या आप अपनी मर्जी से या कोई teacher ऐसा कर सकता है, या मान लीजिए डाइट का कोई व्यक्ति है, डाइट मतलब मैं जेबीटी की बात कर रहा हूं, इसे दिल्ली में डाइट कहते हैं, तो कोई ऐसा व्यक्ति इसको कम कर सकता है कि चलो मैं दो सब्जेक्ट छोड़ देता हूं, इनको नहीं पढ़ाता हूं। ये बिल्कुल फिक्स्ड है ना, बिल्कुल एक आदेश के रूप में है कि आपको ये सारे सब्जेक्ट पढ़ने ही हैं। तो it is prescriptive in nature, आप इसे चेंज नहीं कर सकते because it is decided by the higher authority, आप चेंज नहीं कर सकते इसको। वहीं अगर हम बात करें syllabus जो है it is descriptive in nature, जो भी आपका syllabus गिवन है उसकी प्रकृति कैसी होती है, वो वर्णनात्मक होती है, यानी कि ये फ्लेक्सिबल होता है। इसका एग्जाम्पल देखिए, अब बहुत सारे चैप्टर्स होते हैं, हर teacher का जो syllabus पढ़ाने का तरीका होता है, जो मेथड होता है, उसकी जो टीचिंग स्टाइल होती है वो डिफरेंट होती है ना, तो it is descriptive in nature, यानी कि इसको चेंज कर सकते हैं। इसके लिए कोई फिक्स्ड रूल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई एरिया पढ़ा रहा है, एरिया उसको पढ़ाना है, तो चैप्टर में उसको एरिया ऑफ रेक्टेंगल भी पढ़ाना है, एरिया ऑफ स्क्वायर भी पढ़ाना है, तो teacher की मर्जी है, वो दोनों में से जो पहले पढ़ाना चाहता है पढ़ा सकता है। तो हर teacher का जो स्टाइल है वो डिफरेंट है और इसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहती है syllabus में, क्योंकि जो syllabus को कवर करना है वो किसे करना है, वो teacher को कवर करना है, तो teacher के पास फुल फ्रीडम है। वहीं अगर हम बात करें curriculum की, so it is decided by the higher authority. ठीक है, तो ये आपका फोर्थ पॉइंट हो गया जो कि यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया गया था। अब हम आगे चलते हैं, इसके आगे कुछ पॉइंट्स और गिवन है उनको डिस्कस करते हैं। Curriculum का जो मेन उद्देश्य है वो क्या है, it aims the overall development of the students. Overall development means cognitive, affective, psychomotor, जितने भी सारे आपके डोमेन्स हैं सबको अचीव करना, सबको डेवलप करना इसका मुख्य उद्देश्य है। वहीं अगर हम syllabus की बात करें तो syllabus मेनली आपका जो रिलेटेड है वो है आपका मेनली कॉग्निटिव डेवलपमेंट से, कॉग्निटिव एस्पेक्ट से रिलेटेड है, यानी कि संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है सिर्फ और सिर्फ आपके। सिक्स पॉइंट पे है curriculum is complete in itself.
curriculum अपने आप में कंप्लीट है, उसमें सारी चीजें निहित हैं, क्योंकि curriculum में हम बच्चे की संपूर्ण शिक्षा की बात करते हैं, हम किसी सब्जेक्ट्स की बात नहीं करते, सारे सब्जेक्ट आपस में रिलेटेड हैं। और कहते हैं ना बच्चों, जब जिंदगी स्कूल के बाहर इम्तिहान लेती है ना, तो सब्जेक्ट बताकर नहीं लेती। तो बच्चे को अपने आप में, बच्चे को अपने आप में एक संपूर्ण व्यक्ति, एक उसकी ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलप करना, यही curriculum का मुख्य उद्देश्य है। वहीं अगर हम बात करें, syllabus is the part of curriculum, syllabus है वो curriculum का पार्ट है, ठीक है। तो यहां तक आपको पता चल गया। अब आप सभी मुझे जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था वो बताइए कि अभी KVS PRT का syllabus चेंज हुआ है या curriculum चेंज हुआ है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताइए जल्दी से मेरे को। अब हम आगे चलते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ curriculum. Curriculum के टाइप्स कौन-कौन से हैं जो आपको पढ़ने हैं और आपके syllabus में भी गिवन है, यही आपसे पूछे जाएंगे। पहला है आपका एक्सप्लिसिट या फिर ओवर्ट curriculum. यही चीज आपके syllabus में गिवन है। ओवर्ट curriculum होता क्या है, जिसे हम कहें सुव्यक्त पाठ्यचर्या, औपचारिक पाठ्यचर्या। एक एक करके आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट इसका टाइप है इम्प्लिसिट यानी कि hidden curriculum, जिसे हिंदी में कहते हैं अंतर्निहित पाठ्यचर्या और प्रच्छन्न पाठ्यचर्या। आपने एक बेरोजगारी का नाम सुना होगा, प्रच्छन्न बेरोजगारी, तो ये वहीं से ये शब्द निकला है, hidden curriculum, ठीक है जी। और लास्ट बहुत जरूरी नहीं है, जो है आपका नल curriculum, जिसे हम कह देते हैं शून्य पाठ्यचर्या। तो एक एक करके जानते हैं कि ये होते क्या हैं, आपको इनके नाम से ही पता चल जाएगा। एक्सप्लिसिट या फिर ओवर्ट curriculum, जिसे हिंदी में हम कहते हैं प्रत्यक्ष यानी कि औपचारिक पाठ्यचर्या। अब ये क्या चीज है, देखिए मान लीजिए आप अपने बच्चे को स्कूल में एडमिशन कराने के लिए लेके जा रहे हैं, तो आप वहां पर क्या-क्या चीजें देखेंगे। तो स्कूल बताएगा कि हम बच्चे को ये सारी चीजें सिखाएंगे, तो it is in the form of written. आप वहां की बुक्स देखेंगे कि यहाँ की बुक्स कैसी हैं, ठीक है। तो बुक्स में जो कुछ भी है वो सारी चीजें वो सिखाने वाले हैं ना। जैसे आजकल प्राइवेट स्कूल्स क्या करते हैं, अपने पैम्पलेट्स बांटते हैं कि स्कूल में स्विमिंग सिखाएंगे बच्चे को, हॉर्स राइडिंग सिखाएंगे, बच्चे को मेंटल मैथ सिखाएंगे, बच्चे को वैदिक मैथ सिखाएंगे, और जो हमारी बुक्स हैं वो बहुत ही एनरिच हैं, यानी कि इंटरनेशनल लेवल की बुक्स हैं। तो ये सारी चीजें वो रिटर्न फॉर्म में देते हैं। अब देखिए इस स्टेटमेंट को पढ़िए, Written curriculum is simply that which is written as a part of formal instruction of schooling experiences. जो भी औपचारिक निर्देश क्लासरूम में दिए जाते हैं, यानी कि वो सारी चीजें जो एक स्कूल दावा करता है कि हम ये सारी चीजें बच्चे को सिखाएंगे, चाहे वो क्लासरूम के अंदर है, क्लासरूम के बाहर है, जितनी भी सारी एक्टिविटीज हैं जो स्कूल कह रहा है कि वो इसको किसी ना किसी रूप में बच्चे को सिखाएगा, so it is the part of overt curriculum.
समझ में आ गई बात? देखिए इसका नेक्स्ट पॉइंट पढ़िए, इसमें कौन-कौन सी चीजें आ जाती हैं। ये एक तो सपोर्टिव है नेचर में, जो भी चीजें बच्चे को सिखाई जाएँगी तो उसमें कुछ ना कुछ टीचिंग मटेरियल्स यूज होंगे, यानी कि जो आपका ओवर्ट curriculum है ना, उसमें क्या-क्या चीजें आ जाती हैं बच्चों, उसमें सारे आपके टीएलएम भी आती हैं, क्योंकि बच्चे को अगर सिखाना है तो टीएलएम तो आपको यूज करना पड़ेगा। टेक्स्ट आ जाता है, फिर उसमें आपकी फिल्म शो वगैरह आ जाते हैं, चार्ट पेपर्स, न्यूज रीडिंग, ये सारी चीजें जितने भी आपके टीएलएम्स वगैरह है ना, शिक्षण सामग्री सारी इसमें आ जाती है। अब पेपर में क्वेश्चन आपको कैसे मिलेगा, TLM is the part of which curriculum, explicit curriculum या फिर इम्प्लिसिट curriculum, ओवर्ट curriculum या हिडन curriculum, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन मिलेगा। टीएलएम जो है आप कहां पर यूज करेंगे, भाई जाहिर सी बात है अगर आपको बच्चे को कुछ सिखाना है और आपने बोला है उस बच्चे को वो चीज सिखाएँगे तो आप ओवर्ट curriculum में यूज करेंगे, ठीक है। अब जब दूसरा पार्ट बताऊँगा ना आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी। देखिए इसकी और कुछ भी फीचर्स हैं, वो क्या है, इट इज फॉर्मली डिजाइंड, ये पूरी तरह से फॉर्मली डिजाइंड होता है, यानी कि कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं, कौन-कौन से घंटे में आपको क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ने हैं, पहले कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, ये सारी चीजें वो डिजाइन करके रखते हैं। And it is recommended by the school. School ही इसको रिकमेंड करता है, ना कि आप इसके लिए डिजाइन करते हैं। जो भी बुक्स डिजाइन की गई हैं वो स्कूल ने ही डिजाइन किए गए हैं, स्कूल ने ही उनको रिकमेंड किया है। And it is in the form of written, ये मैंने आपको बता दिया। And it is tested timely, इसको हम टाइमली चेक भी करते हैं। भाई बच्चे को जो कुछ वो सिखा रहे हैं वो उसका टेस्ट लेते हैं या नहीं लेते हैं। आपका यूनिट टेस्ट होता है, आपके फॉर्मल टेस्ट होते हैं, आपके ओरल टेस्ट होते हैं, तो इन चीज़ों को वो चेक करते हैं, टेस्ट लेते हैं और उनकी कुछ ना कुछ वेटेज भी होती है, ठीक है जी। अब देखिए, अब जब मैं आपको सेकंड टाइप पढ़ाने वाला हूं, अब आप ये सारी चीज़ समझ जाएँगे। नेक्स्ट टाइप का आपका इम्प्लिसिट यानी कि हिडन curriculum. हिडन curriculum क्या होता है भाई, जिसे हम कह देते हैं अंतर्निहित या फिर प्रच्छन्न पाठ्यचर्या। अब देखिए मैंने जो आपको एक एग्जाम्पल दिया था ना, मान लीजिए आप अपने बच्चे का एडमिशन कराने के लिए लेके जा रहे हैं और स्कूल के बाहर आप जाके देखते हैं कि बहुत ज़्यादा मारपीट हो रही है, बहुत लड़ाई हो रही है, तो आप देख रहे हैं कि बच्चे बहुत गाली बक रहे हैं, ठीक है, बैड लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, अब्यूजिंग लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं। आप अपने बच्चे को वहां पर लेकर जाएँगे, उस स्कूल में आप उसका एडमिशन कराएँगे? नहीं कराएँगे ना। अब क्या ये गालियां स्कूल ने सिखाई हैं? नहीं सिखाई ना। So it is hidden curriculum, यानी कि वो चीजें जो स्कूल ने नहीं सिखाई हैं लेकिन बच्चा सीख गया है। अब कैसे सीखी है उसने? मान लीजिए कोई एक teacher है जिसकी लैंग्वेज बहुत गंदी है, ठीक है, तो वो उससे सीखा है। अब मान लो मैं हूं, मैं अगर क्लास में टाइम से नहीं जाता हूं, भाई अगर मैं खुद ही टाइम को फॉलो नहीं करता हूं, मान लीजिए बैल हो गई है, मैं जा रहा हूं दस मिनट के बाद, तो बच्चों के अंदर क्या डिसिप्लिन आएगा? नहीं आएगा ना। लेकिन अगर मैं टाइम से जाता हूं, टाइम को फॉलो करता हूं, मैं सीट पर बैठने से पहले अपनी चेयर को क्लीन करके बैठता हूं, अगर मान लीजिए कोई पेपर मेरे से गिर गया है तो उसे उठाकर मैं खुद डस्टबिन में डालता हूं, तो बच्चे मुझसे कुछ सीखेंगे क्या? सीखेंगे ना। So it is the part of hidden curriculum. अब देखिए पॉइंट बाय पॉइंट समझते हैं इसको। Students learn from physical environment, policies and procedure of school.
स्कूल का ना एक ऑरा होता है, स्कूल की कुछ पॉलिसीज होती हैं, उसके कुछ प्रोसीजर्स होते हैं, तो बच्चे उससे सीखते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो स्कूल में प्रेयर्स कराई जाती हैं मॉर्निंग असेंबली में, मान लो वो बहुत अच्छी प्रेयर है, तो बच्चों के अंदर एक स्पिरिचुअलिटी आती ही आती है। तो ये बच्चों को सिखाई नहीं गई है, बच्चे के लिए वो हिडन है, बच्चा अपने आप में सीखता है। हाँ, एक चीज़ बहुत यहाँ पे अच्छी लिखी है, अनप्लान्ड। अभी जब हमने बात करी एक्सप्लिसिट की तो वो टोटली प्लान्ड होती हैं, और अगर हम बात करें इम्प्लिसिट की, सो इट इज़ अनप्लान्ड यानी अनइंटेंडेड, यानी हम चाहते नहीं हैं, हम चाहकर ऐसा नहीं कर रहे हैं, बच्चे को ऐसा curriculum नहीं सिखा रहे हैं, लेकिन बच्चा उन्हें सीख रहा है। इसमें क्या-क्या चीज़ आती हैं? आपके नॉर्म्स हो गए, आपकी वैल्यूज़ हो गई, आपके प्रोसीजर्स हो गए। देखिए, मान लीजिए कोई एक teacher है, वो किसी काम को बहुत ही अच्छे एक प्रोसीजर वे में करता है, एक सिस्टमैटिक वे में करता है, तो इनडायरेक्टली बच्चे भी वो सारी चीज़ें सीखते हैं, बच्चों के अंदर भी वो वैल्यूज़ आती हैं। इसमें और क्या-क्या चीज़ें आ जाती हैं बच्चों? Cultural values, attitudes, obedience, punctuality, discipline, authority, ठीक है, ये सारी चीज़ें बच्चों में आ जाती हैं। देखो, आपको इसका एक और एग्जाम्पल बताता हूं। मान लीजिए जो क्लास है या देखिए आपको इसका एक और एग्जाम्पल बताता हूं। मान लीजिए जो स्कूल्स के टीचर्स हैं वो I card खुद पहनते हैं। I card जो होता है ना, स्कूल के भी टीचर्स का भी I card होता है, वो खुद पहनते हैं। तो बच्चों क्या एक्सपेक्ट करेंगे? बच्चे खुद भी उस चीज़ को फॉलो करेंगे ना। तो ये चीज़ बच्चों को इंटेंशनली नहीं सिखाई गई है, बच्चे खुद उस वैल्यूज़ को सीख रहे हैं। स्कूल के मान लीजिए जो भी teacher हैं वो साफ कपड़े पहनते हैं, हमेशा हमेशा अपने आसपास सफाई रखते हैं, वो खुद जंक फूड नहीं खाते हैं, तो बच्चे भी उस चीज़ को फॉलो करते हैं। और बच्चे ना हमेशा teacher को फॉलो करते हैं, और छोटे बच्चे तो खासकर। So it is hidden curriculum, ठीक है जी। अब जो थर्ड टाइप मैंने बच्चों आपसे बात की थी नल curriculum की, उसके लिए अलग से बताने के लिए कुछ नहीं है, जिसे हम कहते हैं शून्य पाठ्यक्रम, यानी ऐसा पाठ्यक्रम या ऐसी चीजें जो स्कूल ने आपको नहीं सिखाई हैं। हो सकता है उसने उस चीज को इंपॉर्टेंस ना दी हो कि उसे नहीं सिखाने की जरूरत है। तो सिर्फ आप शून्य पाठ्यक्रम को वो चीज जान लीजिए जो स्कूल ने आपको नहीं सिखाई है। बाकी इसके जो भी एग्जाम्पल है ना नल पाठ्यक्रम के, जब मैं आपके एमसीक्यूज कराऊंगा, इसके बाद ही आपके एमसीक्यूज होंगे, वो सारी चीजें मैं उसमें कवर करूंगा। ठीक है जी। क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए एंड कमेंट करके जरूर बताइए, आपका feedback हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखता है।